एक जंगल के पास दो भाई रहा करते थे, इन दोनों में से जो भाई बड़ा था वो बहुत ही खराब बरताव करता था छोटे भाई के साथ, जैसे कि वो प्रतिदिन छोटे भाई का सब खाना का लेता था और साथ में छोटे भाई के नए कपड़े भी खुद पहन लेता था एक दिन बड़े भाई ने तै किया कि वो पास के जंगल में जाकर कुछ लकडियां लाएगा जिसे कि वो बाद में बाजार में बेच देगा कुछ पैसों के लिए जैसे ही वह जंगल में गया भी वो बहुत से पेर काटे फिर ऐसे ही एक के बाद एक पेर काते हुए वह एक जादूई पेर पर ठोकर खाई ऐसे में पेर ने कहा अरे महरबान सर, क्रिपया मेरी शाखाएं मत काटो अगर तुम मुझे छोड़ दो तब मैं तुम्हे एक सुनेहरा सेब दूनगा वह उस समय सहमत हो गया लेकिन उसके मन में लालच जागरित हुआ उसने पेर को धमकी दी कि अगर उसने उसे ज्यादा सेब नहीं दिया तो वह पूरा धर काट देगा ऐसे में जादूई पेर बजाय बड़े भाई को सेब देने के उसने उसके उपर सेकडों सुयों की बॉच्छार कर दी इससे बड़े भाई दर्द के मारे जमीन पर लेटे रोने लगा अब दिन धीरे धीरे धलने लगा वही छोटे भाई को चिंता होने लगी इसलिए वह अपने बड़े भाई की तलाश में जंगल चला गया उसने उस पेड़ के पास बड़े भाई को दर्द में पड़ा हुआ पाया जिसके शरीर पर सैकड़ों सुई चुभी थी उसके मन में दया आया वह अपने भाई के पास पहुँच कर धीरे धीरे हर सुई को प्यार से हटा दिया ये सभी चीजें बड़ा भाई देख रहा था और उसे अपने पर गुस्सा आ रहा था अब बड़े भाई ने उसके साथ बुरा बरताफ करने के लिए छोटे भाई से माफी मांगी और बहतर होने का वादा किया पेर ने बड़े भाई के दिल में आए बदलाव को देखा और उन्हें वह सब सुनहरा से दिया जितना की उन्हें आगे चलकर जरुरत होने वाली थी सीख इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमेशा सभी को दयालू और शालीन बनना चाहिए क्योंकि ऐसे लोगों को हमेशा पुरस्कृत किया जाता है